हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं मुकेश, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं GEOGRAPHY, और GEOGRAPHY का है आज चौबीसवां दिन। अगर आप इसके पहले वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो आपको प्लेलिस्ट में सभी वीडियो मिल जाएगा सीक्वेंस से, और इस वीडियो के नीचे भी आपको लिंक दे दिया जाएगा जहां से आप आसानी से देख सकते हैं। और दोस्तों, GEOGRAPHY के अलावे आप अगर हिस्ट्री का, पॉलिटी का टेस्ट देना चाहते हैं तो वो भी आपको सभी प्लेलिस्ट में आपको चैप्टर वाइज मिल जाएगा, आप आसानी से वहाँ दे सकते हैं। और इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, वहाँ से आपको पीडीएफ प्राप्त हो जाएगा। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। चलिए आज देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है दोस्तों कि कौन सा मसाला भारत के काला सोना के रूप में जाना जाता है? कौन सा वो भारत का मसाला है जिसको काला सोना कहा जाता है या रूप में जाना जाता है? तो पहला का आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका काली मिर्च, है ना। किसको कहा जाता है? काली मिर्च को काला सोना कहा जाता है। आंसर हो गया आपका ए नंबर। अगला प्रश्न है दूसरा कि कौन सा प्रमुख काजू का उत्पादक राज्य है? काजू का प्रमुख उत्पादक राज्य कौन है दोस्तों? तो दो का आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी केरल जो है काजू का सबसे अधिक उत्पादन करता है भारत में। ऑप्शन हो गया सी। अगला प्रश्न थर्ड है कि झूमिंग अथवा पैड़ा, झूमिंग अथवा पैड़ा पद्धति क्या है? तो ये क्या है? तो झूमिंग अथवा पैड़ा पद्धति जो है दोस्तों, ये जंगल काट कर सुखाने को कहा जाता है। देखिए, झूमिंग एक कृषि है, है ना, कृषि का प्रकार है, और ये भारत में नॉर्थ ईस्ट वाले क्षेत्र में किया जाता है। मेघालय, नागालैंड, असम वाले क्षेत्र में झूमिंग कृषि की जाती है। इसमें क्या किया जाता है कि पहले क्या किया जाता है, जंगल को काटा जाता है, है ना, जंगल को क्या कर दिया जाता है, काटा जाता है, और फिर उसको सुखाया जाता है, और जब सुखाने के बाद उस क्षेत्र को साफ कर दिया जाता है और फिर वहाँ कुछ दिन के लिए कृषि किया जाता है। ठीक है, तो इसी को कहते हैं झूमिंग कृषि, या इसी को कहते हैं कर्तन एवं दहन कृषि, क्योंकि काटा जाता है फिर उस पेड़ पौधे को वहाँ जला दिया जाता है, फिर वहाँ की जो मिट्टी होती है उर्वर हो जाती है, और फिर वहाँ कृषि किया जाता है। और कुछ दिन वहाँ कृषि करने के बाद वहाँ से लोग दूसरे वो खेत, क्योंकि ज़्यादा दिन वहाँ कृषि करने के बाद वो खेत फिर से बंजर हो जाता है और उस क्षेत्र को लोग छोड़ देते हैं, फिर दूसरे जगह जा कर के उसी प्रकार से कृषि करते हैं। इसी को कहा जाता है झूमिंग कृषि अथवा पैड़ा पद्धति। तो ये इसका आंसर क्या हो गया आपका ए नंबर, यानी जंगल काटकर सुखाने को छोड़ना। नेक्स्ट प्रश्न है चार नंबर की झूम किसे कहते हैं? फिर उसी से संबंधित है, झूम किसे कहते हैं? तो ये एक लोक नृत्य है, ये एक नदी घाटी का नाम है, ये एक जनजाति या खेती की पद्धति है। तो क्या है झूम? एक खेती की पद्धति है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये बार बार आपको एग्जाम में पूछा जाता है झूम से संबंधित, है ना, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है फाइव नंबर कि झूमिंग सर्वाधिक व्यवहृत है।
कहाँ व्यवहृत मतलब कौन से राज्य में सबसे अधिक झूम की कृषि की जाती है? तो झूम की कृषि सबसे अधिक कहाँ की जाती है दोस्तों? तो वो है नागालैंड में। ऑप्शन के अनुसार नागालैंड। अगर मेघालय रहे तो आप मेघालय भी मार सकते हैं ना, क्योंकि मेघालय में बहुत अधिक मात्रा में झूम की कृषि की जाती है, लेकिन ऑप्शन में आपको मेघालय नहीं है तो नागालैंड हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो गया? सी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं सिक्स नंबर की चलवासी कृषि निम्नलिखित राज्यों के पहाड़ी क्षेत्रों की प्रमुख समस्या है। जो चलवासी कृषि है वो कौन से पहाड़ी राज्य की प्रमुख समस्या है? तो सिक्स का आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, यानी असम और झारखंड का, है ना। असम और झारखंड के लोग क्या करते हैं? चलवासी कृषि किया करते हैं। तो आंसर हो गया आपका ए नंबर। एक स्थान से दूसरे स्थान पर चल चल के जो कृषि किया जाता है ना, एक स्थान से दूसरे स्थान बदल बदल कर जो कृषि किया जाता है उसी को कहते हैं चलवासी कृषि। नेक्स्ट प्रश्न है आपका सेवन नंबर, भारत का वह राज्य जो खाद्यान्न उत्पादन में अधिकतम अंशदान करता है, वो कौन सा राज्य है जो सबसे अधिक खाद्यान्न उत्पादन करता है और जो सबसे अधिक अंशदान करता है भारत में? तो हो जाएगा आपका उत्तर प्रदेश, क्योंकि उत्तर प्रदेश क्या है, क्षेत्रफल में भी काफ़ी बड़ा है और यहाँ बहुत अधिक मात्रा में सभी फसलों का उत्पादन किया जाता है। गेहूँ सबसे ज़्यादा यहीं उत्पादन किया जाता है। चावल, चावल यहाँ, चावल दूसरा नंबर पे है। पहला नंबर पे कौन है दोस्तों? पश्चिम बंगाल। दूसरा नंबर पे सबसे अधिक चावल का उत्पादन किया जाता है, सबसे अधिक गन्ना का उत्पादन किया जाता है। तो इसीलिए जो महाराष्ट्र सॉरी उत्तर प्रदेश है, ये खाद्यान्न उत्पादन में अधिक अंशदान करता है। तो आंसर हो गया आपका डी। अगला प्रश्न देखते हैं एट नंबर। एट है कि भारत का वह राज्य जो कपास, नमक और दुग्ध के उत्पादों में प्रथम स्थान पर है। तो देखिए इसका जो ऑप्शन दिया गया है ये गलत दिया गया है। आपको मैं बता देता हूँ, कपास जो सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है पहले था दोस्तों गुजरात, लेकिन वर्तमान समय में जो कपास का सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है वो है आपका महाराष्ट्र। तो ये बातें याद रखिएगा, हमेशा पूछा जाता है। नमक का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो नमक का सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है दोस्तों गुजरात में, है ना। कहाँ? गुजरात में। और दुग्ध का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक दूध का उत्पादन किया जाता है। तो ये तीनों याद रखिएगा, हमेशा आपको एग्जाम में पूछा जाता है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एट नंबर है कि गन्ना, चुकंदर, स्वीट पी, चना, अरहर और फरासबीन किसके अंतर्गत आते हैं, है ना। तो द्विपादप, त्रिपादप या चतुष्पादप या पंचपादप। तो नाइन का आपका आंसर हो जाएगा ये त्रिपादप के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। इस टाइप का भी क्वेश्चन आपको एक दो बार एग्जाम में पूछे गए हैं, यानी गन्ना है, चुकंदर है, स्वीट पी है, चना है, अरहर किसके अंतर्गत आते हैं? तो द्विपादप के अंतर्गत आते हैं। आंसर हो गया आपका बी। अगला प्रश्न है नाइन कि भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य कौन सा है? सबसे सबसे अधिक पटसन का उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो वो है राज्य आपका पश्चिम बंगाल, है ना। पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक पटसन का उत्पादन किया जाता है। अगला प्रश्न ग्यारह अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि जो वीडियो इसके बाद आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न है कि भारत में जूट उद्योग प्रमुखतः केंद्रित है। जूट उद्योग जो है प्रमुख रूप से कहाँ केंद्रित है? तो ग्यारह का आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी पश्चिम बंगाल। यानी सबसे अधिक जूट का उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो पश्चिम बंगाल में किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है बारह नंबर की भारत में जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल कहाँ है? तो जहाँ उत्पादन जहाँ होगा तो क्षेत्रफल वहाँ ज़्यादा है, तब तो ज़्यादा उत्पादन हो रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका बी नंबर, यानी पश्चिम बंगाल में जूट का सर्वाधिक क्षेत्रफल भी है और सबसे अधिक उत्पादन भी करता है। तो आंसर हो गया आपका बी। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर की मक्के की खेती की जा सकती है। मक्के की खेती जो है किस मौसम में की जाती है? तो मक्का जो है आपको बरसात में भी मिल जाएगा, ठंडे के दिनों में भी मक्का मिल जाता है और जायद के मौसम में भी मक्का मिल जाता है। तो ये वर्ष भर किया जाता है दोस्तों, है ना। मक्का ही ऐसा फसल है जो सभी मौसम में किया जाता है। यानी आंसर हो गया आपका डी। अगला प्रश्न देखिए चौदह नंबर की मक्का की फसल पकने की अवधि कितनी है? जो मक्के की फसल होती है उसको पकने की कितनी अवधि, कितना समय लगता है? तो चौदह का आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर, यानी 140 दिन का समय लगता है मक्का को पकने में, है ना। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। आंसर हो गया आपका सी। अगला प्रश्न है पंद्रह कि शक्तिमान एक और शक्तिमान दो अनुवांशिक परिवर्तन फसलें हैं, यानी कौन सी फसल की ये अनुवांशिक परिवर्तन फसलें हैं शक्तिमान वन एंड टू? तो ये हो जाएगा आपका मक्का की, है ना। मक्का की ये अनुवांशिक परिवर्तित फसलें हैं शक्तिमान एक एंड शक्तिमान दो। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है आपका सोलह नंबर कि केसर का वाणिज्यिक स्तर पर उत्पादन किस राज्य में होता है, है ना। वाणिज्यिक स्तर पर उत्पादन केसर का कहाँ होता है? तो केसर का जो उत्पादन होता है दोस्तों आपका जम्मू कश्मीर में, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, है ना। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि केसर का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? तो वो जम्मू कश्मीर में होता है। ठीक है, आंसर हो गया आपका ए। अगला प्रश्न है सत्रह नंबर कि निम्नलिखित में से किस एक की खेती पौध प्रतिरूपण करके की जाती है, यानी पौधे को रोप करके किया जाता है ना, वो कौन सा फसल है? ऑप्शन के अनुसार तो मक्का, मक्का तो पौधा नहीं रोपा जाता है, आलू का भी पौधा नहीं रोपा जाता है, सोयाबीन का भी पौधा नहीं रोपा जाता है, लेकिन प्याज का क्या किया जाता है? पौधा रोपा जाता है। तो आंसर क्या हो गया आपका सी नंबर। अगला प्रश्न है अट्ठारह नंबर कि भागीरथी घाटी में राजमा और आलू की खेती प्रारंभ करने का श्रेय किसको दिया जाता है, है ना। भागीरथी जो नदी घाटी है उत्तराखंड में, यहाँ राजमा और आलू की जो खेती प्रारंभ करने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो वो है दोस्तों आपका विल्सन, है ना, विल्सन को दिया जाता है। ये आंसर इसका बिल्कुल राइट है।
अगला प्रश्न देखते हैं उन्नीस नंबर, आम की बीज रहित प्रजाति है। आम की जो बीज रहित प्रजाति है वो कौन सी है, है ना। चारों ये आम की प्रजाति है, इसमें बीज रहित आपको बताना है। तो उन्नीस का आंसर हो जाएगा दोस्तों सिंधु, है ना। सिंधु जो है ये आम की बीज रहित प्रजाति है। आंसर हो गया आपका डी, उन्नीस का डी। अगला प्रश्न देखते हैं ट्वेंटी नंबर। और दोस्तों अगर आप स्टेट की तैयारी करें, बहुत सारे दोस्त स्टेट की तैयारी कर रहे हैं, तो स्टेट के लिए बहुत सारे वीडियो आपको नीचे लिंक में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, वहां से आप स्टेट का टेस्ट दे सकते हैं। और स्टेट का बहुत ही जल्द आपको क्लास स्टार्ट होने वाला है, चैप्टर वाइज आपको बुक पढ़ाया जाएगा क्लास नाइन एंड क्लास टेन का, तो आप उसको देखना ना भूलें। और अभी अगर आपको ज़्यादा ज़रूरी है तो आप टेस्ट दे सकते हैं, आपको टेस्ट कराया गया है हिस्ट्री, GEOGRAPHY, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, तो आप आसानी से स्टेट का भी टेस्ट दे सकते हैं, सभी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। देखिए बीस नंबर प्रश्न है दोस्तों कि ललित जिस, जिसकी उन्नत किस्म है, यानी ललित जो है किसकी किस्म है, तो ट्वेंटी का आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका अमरूद, है ना। ललित जो है ये अमरूद का एक किस्म है, है ना, तो याद रखिएगा, आंसर हो गया आपका बी। ट्वेंटी वन नंबर प्रश्न है कि प्रसंस्करण हेतु आलू की सबसे अच्छी किस्म कौन सी है? आलू की सबसे अच्छी किस्म कौन सी है? तो वो हो जाएगा आपका बी नंबर, यानी कुफरी चिप्सोना। कुफरी चिप्सोना टू जो है आलू की सबसे अच्छी किस्म है। आंसर हो गया आपका सी। अगला प्रश्न ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन फसलें अधिकांशतः निर्वाह मूलक कृषि के अंतर्गत पैदा की जाती है? निर्वाह मूलक कृषि के अंतर्गत कहने का अर्थ क्या हुआ? मतलब जो ये कृषि की जाती है सिर्फ निर्वाह के लिए की जाती है, अपने सिर्फ भरण पोषण के लिए की जाती है, अपने खाने के लिए ही सिर्फ की जाती है, यानी वाणिज्यिक के लिए नहीं की जाती है, व्यापार के लिए ये नहीं की जाती है। तो वो कौन सा अनाज है वो भारत का? तो बाईस का आंसर हो जाएगा आपका दोस्तों ए नंबर, यानी मोटे अनाज और चावल, है ना। तो इसका आंसर हो गया आपका ए, निर्वाह मूलक कृषि मोटे अनाज तथा चावल। अगला प्रश्न है ट्वेंटी थ्री कि अदरक का तना जो मिट्टी में उगता है और खाद्य का संग्रहण करता है वह क्या कहलाता है, है ना। जो अदरक का जो तना है वो मिट्टी में उगता है और खाद का संग्रहण करता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं प्रकंद। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी प्रकंद। अगला प्रश्न है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर है कि निम्नलिखित में कौन अनाज के दोनों का उत्पादन है? अनाज के सॉरी अनाज के दानों का उत्पादक है, है ना। अनाज के दानों का कौन सा उत्पाद है? तो आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका A number oat meal. Oat meal जो है अनाज के दान दाना से ये बनाया जाता है ओट मील। तो इसका आंसर हो गया आपका ए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं ट्वेंटी फाइव कि उत्तराखंड में उगाया जाने वाला मंडुआ, है ना, उत्तराखंड में उगाया जाता है मंडुआ का निर्यात अधिकांशतः किस देश को किया जाता है, है ना, जो मंडुआ है किसको किया जाता है निर्यात। तो ट्वेंटी फाइव का आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका डी नंबर, यानी जापान को किया जाता है निर्यात। आंसर हो गया आपका डी। अगला प्रश्न है ट्वेंटी सिक्स की स्टॉक फार्मिंग क्या है। देखिए अभी तक हम लोग जितना भी क्वेश्चन देख रहे थे, ये तीसरा वीडियो था आपको कृषि से संबंधित, है ना, कृषि से संबंधित आपको सभी वीडियो आपको कराया जा चुका है। तो आप आसानी से कृषि से जितने भी प्रश्न बनते हैं सभी को यहाँ पे सिलेक्ट करके दिया गया था, है ना। अगर पिछला वीडियो आप देखिएगा उसमें भी कृषि से कराया गया है, आज भी कृषि से कुछ बीस से पच्चीस क्वेश्चन कराया गया और कृषि से संबंधित आज समाप्त हो गया है। अब आपका स्टार्ट हो रहा है पशुपालन, है ना। पशुपालन से ज़्यादा आपको क्वेश्चन नहीं एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। कुछ आठ दस प्रश्न है जो आपको पशुपालन से हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो चलिए उसको हम लोग देखते हैं। तो आज का ये पशुपालन का देखिए प्रश्न है कि स्टॉक फार्मिंग क्या है। तो स्टॉक फार्मिंग बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है, तो ये है दोस्तों पशुओं का प्रजनन। आंसर हो गया आपका बी। स्टॉक फार्मिंग क्या है, तो पशुओं के प्रजनन से संबंधित है। अगला प्रश्न है ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन है कि प्रति हंड्रेड हेक्टेयर सकल कृषि क्षेत्र में मवेशियों की संख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ है, है ना। प्रति सौ हेक्टेयर कृषि क्षेत्र में जो मवेशी की संख्या का घनत्व है वो सबसे अधिक कहाँ है, तो वो है आपका बिहार, है ना। बिहार में सबसे अधिक मवेशियों की संख्या का घनत्व है प्रति सौ हेक्टेयर। आंसर हो गया ए। अगला प्रश्न अट्ठाईस कि भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी की नस्ल कौन सी है। वो कौन सी बकरी है जो सबसे अधिक दूध देती है, तो वो बकरी है आपका जमुना पारी। बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है सबसे अधिक दूध देने वाली बकरी जमुना पारी, आंसर बी। अगला प्रश्न उनतीस, थारपरकर प्रजाति कहाँ पाई जाती है। थारपरकर एक प्रजाति है और वो किसकी प्रजाति है, तो गाय की प्रजाति है ना, गाय की एक प्रजाति है थारपरकर। तो ये कहाँ पाई जाती है, तो ये पाई जाती है आपका थारपरकर जो प्रजाति है दोस्तों, ये कहाँ पाई जाती है, तो राजस्थान के सीमावर्ती क्षेत्र में। कहाँ पाई जाती है, राजस्थान के सीमावर्ती क्षेत्र में। आंसर हो गया बी। राजस्थान भी आंसर कभी-कभी देता है और उसके सीमा वाले क्षेत्र में यानी गुजरात में भी थोड़ा बहुत ये पाया जाता है, लेकिन ज़्यादा करके राजस्थान में देखने को मिलता है थारपरकर प्रजाति। अगला प्रश्न है थर्टी और आज का लास्ट प्रश्न। लास्ट प्रश्न है कि गाय की नस्लें अधिक दूध देती है, वो कौन सी गाय की नस्ल है जो अधिक दूध देती है, आपको बताना है। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा तो आप लोग ज़रूर बताइएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, कितना आप लोग का मार्क्स आया ये ज़रूर बताइएगा नीचे, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी का आंसर हो जाएगा आपका सह साहीवाल, है ना। क्या आंसर हो जाएगा? सी, यानी साहीवाल जो ये गाय की जो नस्ल है ये कहाँ पाई जाती है? तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और हरियाणा में ये गाय पाई जाती है। तो ये याद रखिएगा। और ये जो गाय है दोस्तों सालाना 2000 से 3000 लीटर दूध देती है। सालाना कितना दूध देती है? 2000 से 3000 लीटर ये दूध देती है साहिवाल, मतलब जो गाय की नस्ल है। देखिए थारपरकर भी आपको गाय की नस्ल ही है, है ना, ये भी अच्छी गाय मानी जाती है, लेकिन इस सबसे अच्छा जो है वो है साहिवाल। आंसर हो गया सी। तो ये था दोस्तों आज का थर्टी प्रश्न, आपको कैसा लगा आप लोग बताइएगा और कितना कितना आप लोग का मार्क्स आया। और इसके अलावा आप हिस्ट्री का टेस्ट दे सकते हैं, पॉलिटी का दे सकते हैं, कंप्यूटर का दे सकते हैं, बाल विकास का दे सकते हैं। अगर आप स्टेट का देना चाहते हैं तो स्टेट का भी आपको सभी सब्जेक्ट का कराया गया है, प्लेलिस्ट में जाइए आपको सभी मिल जाएगा। और दोस्तों ये है हमारा channel geography by Mukesh sir, इसको आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले। और ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, अगर आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो आप मैसेज करें, आपको जोड़ दिया जाएगा। ये देखिए टेलीग्राम चैनल है जो आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप आराम से जुड़ सकते हैं। और ये मेरा फेसबुक पेज है, इसको ज़रूर आप लाइक करें। तो फिर कल मिलते हैं दोस्तों, आप लोग तब तक के लिए अच्छे से तैयारी करते रहें। जय हिंद, जय भारत।